Hello friends, I am Pratibha and again welcome to Teaching Channel. आज का जो हमारा वीडियो होने वाला है वो agencies of education यानी कि शिक्षा के साधनों के ऊपर होने वाला है कि आखिर शिक्षा के कौन-कौन से साधन हम देख जो है पढ़ते हैं। ठीक है, तो इसमें यहाँ पे जो हमारा ये कंटेंट हम ले रहे हैं ये समकालीन भारत और शिक्षा जो हमारी bed first semester में paper 2 होता है उससे रिलेटेड यहाँ पर हमारा जो टॉपिक होने वाला है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आता है, आपके लिए हेल्पफुल रहता है तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ इसे ज़रूर शेयर करें। तो यहाँ पे हम देखेंगे सबसे पहले कि meaning of sorry meaning of agencies of education क्या होती है। ठीक है, यानी कि जो शिक्षा के साधन है या शिक्षा के अभिकरण भी आप इसे बोल सकते हैं। ठीक है, तो वो क्या होते हैं यहाँ पे आज हम इसके ऊपर इसके बारे में देखेंगे। अगर आपको इस पर जो है शिक्षा के साधनों पर बीएड में असाइनमेंट बनाने के लिए भी आता है तो वो भी आप यहाँ पर उसी किस तरीके से प्रिपेयर कर सकते हैं वो भी आप इसमें देख सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखेंगे कि जो साधन होते हैं उसे अंग्रेजी में हम एजेंसीज बोलते हैं। ठीक है, एजेंसी बोलते हैं जो साधन होते हैं उसे हम इंग्लिश में जो है एजेंसी बोलते हैं, जिसका जो अर्थ होता है वो क्या होता है, एजेंट का कार्य करना। ठीक है, मतलब किसी पर्टिकुलर एजेंट की तरह कार्य करना। एजेंट उस व्यक्ति को कहते हैं जो किसी कार्य को करे अथवा किसी को प्रभावित करे। ठीक है, आजकल हम सुनते ही रहते हैं कि इस कंपनी के एजेंट है, मतलब जो उस कंपनी के बारे में इंफॉर्मेशन देते रहते हैं। तो वही चीज़ है कि जो साधन होते हैं उसे हम एजेंसीज भी बोलते हैं, जिसका अर्थ होता है एजेंट। ठीक है, प्रायः यह विश्वास किया जाता है कि बालक को शिक्षा केवल स्कूल तथा कॉलेजों में ही दी जाती है। ठीक है, ये जो एक मेंटेलिटी होती है हर किसी की, मतलब स्कूल जाएगा बच्चा तो उसे education मिलेगी या फिर कॉलेज जाएँगे तब ही जा करके हमें education मिलेगी, परंतु वास्तविकता यह नहीं है। वो क्या है कि स्कूल तथा कॉलेजों के अतिरिक्त बालक अनेक साधनों के द्वारा शिक्षा प्राप्त कर सकता है। ठीक है, मतलब होता क्या है कि जरूरी नहीं है कि हमें जो education मिलेगी वो हमें सिर्फ और सिर्फ स्कूल या कॉलेजों के थ्रू ही मिल सकती है। हम कहीं से भी सीख सकते हैं। बच्चा कहीं से भी जब भी कोई चीज़ सीखता है, चाहे वो नेचर के थ्रू सीखता है, चाहे वो किसी पर्टिकुलर एनिमल से कुछ सीख रहा है, ठीक है, चाहे वो अपने समाज में रह करके कुछ सीख रहा है, तो वो भी जो है एक education का साधन होता है उसके लिए कि मतलब उस पर्टिकुलर साधन से उसे कुछ ना कुछ education जो है मिल रही है। परिवार, समुदाय, धर्म, राज्य, स्कूल, पुस्तकालय, पुस्तक, रेडियो, सिनेमा, समाचार पत्र आदि सब ऐसे तत्व हैं जो बालक को हर प्रकार का वातावरण प्रस्तुत करते हैं। शिक्षा में इन सभी तत्वों को शिक्षा के साधनों की यहाँ पे संज्ञा दी गई है। ठीक है, तो मेनली वही चीज़ है कि हमें जो education मिल रही है, चाहे वो कहीं से भी मिल रही है, किसी पर्सन से हमें education मिल रही है, किसी एनवायरनमेंट से हमें education मिल रही है, किसी पर्टिकुलर एनिमल से हमें education मिल रही है, वो education जो हमें मिल रही है, वो वो क्या कहलाएगा हमारा, जो जिस पर्टिकुलर चीज़ से हमें मिल रही है, वो हमारा साधन कहलाएगा। यानी कि शिक्षा हमें कहीं से भी मिल सकती है, ज़रूरी नहीं है कि स्कूल या कॉलेजों में ही जो शिक्षा हमें मिल रही है, वो शिक्षा है। शिक्षा के साधनों से अभिप्राय उन साधनों, संस्थाओं तथा व्यक्तियों से है जो शिक्षा को किसी न किसी रूप में प्रभावित करते हैं। शिक्षा में आरंभ से ही शिक्षा के कार्यों को संपन्न करने के लिए अनेक माध्यम विकसित हुए हैं। ठीक है तो यहाँ पे हमने थोड़ा सा इसे एक्सप्लेन किया, यानी कि जो शिक्षा के साधन हैं या फिर शिक्षा के अभिकरण भी आप इसे बोल सकते हैं, वो उसका क्या मीनिंग होता है। अब देखते हैं हम शिक्षा के साधनों का वर्गीकरण, यानी कि उन्हें कितने भागों में जो है वर्गीकृत किया जाता है। ठीक है तो यहाँ पे हमने इसको अलग अलग तीन तरीके से बताया है। एक तो यहाँ पे फ़र्स्ट वर्गीकरण है इसका, ठीक है, और क्लासिफिकेशन, ठीक है, सेकंड क्लासिफिकेशन और थर्ड क्लासिफिकेशन, तीन तरीके से हमने इसे बताया है। तो जो फ़र्स्ट क्लासिफि क्लासिफिकेशन है इसमें इसमें है कि शिक्षा के साधनों को प्राय दो भागों में विभाजित किया गया है, ठीक है, पहले पहले वर्गीकरण में। फ़र्स्ट बोला गया है कि एक तो औपचारिक साधन हो सकते हैं और दूसरा अनौपचारिक साधन हो सकते हैं, यानी कि स्कूल हो गया, पुस्तकालय हो गया, जहाँ कुछ टाइम पीरियड तक आपको नॉलेज दी जाती है या आपको education दी जाती है, वो होते हैं हमारे औपचारिक साधन, ठीक है। वहीं पे अनौपचारिक साधनों की बात करें तो जैसे परिवार के साथ हम कुछ सीखते हैं, अपने समुदाय या समाज समाज के साथ हम सीखते हैं, या फिर खेल खेल में जब हम कुछ सीखते हैं तो उसमें कोई ऐसा टाइम पीरियड नहीं होता है, ठीक है, वो आप किसी भी समय सीख सकते हो, आप सुबह सीखो, दिन में सीखो, रात में सीखो, तो ये क्या होता है, अनौपचारिक ये साधन है। यहाँ पे हमने थोड़ा सा बताया है कि जो औपचारिक शिक्षा द्वारा बालक को प्रत्यक्ष रूप से नियमित शिक्षा प्रदान की जाती है, वहीं पे जो अनौपचारिक शिक्षा है वो बालक को अप्रत्यक्ष रूप से अनियमित शिक्षा प्रदान की जाती है उसमें, ठीक है। नियमित शिक्षा मतलब डेली आपको जाना पड़ेगा, डेली आपका एक टाइम रूटीन है, आपके पास पर्टिकुलर एक सिलेबस है, उसी के हिसाब से आपको पढ़ना है, वो आपको स्कूल कॉलेजेस में मिलती है। उस education को हम बोलते हैं formal education या फिर औपचारिक शिक्षा, ठीक है। वहीं पे अनौपचारिक होता है मतलब उसका कोई ऐसा पर्टिकुलर टाइम पीरियड नहीं होता है कि इस टाइम पे आपको education मिलेगी। कोई पर्टिकुलर आपको किसी जगह पे जाने की आवश्यकता नहीं होती है कि इस जगह पर ही आपको education मिलेगी, तो वो होती है अनौपचारिक या फिर informal education. सेकंड क्लासिफिकेशन देख लेते हैं, दूसरा वर्गीकरण क्या है कि दूसरे वर्गीकरण के अनुसार शिक्षा के साधनों को दो भागों में यहाँ पर विभाजित किया गया है। फ़र्स्ट इसमें बोला गया है कि जो शिक्षा का पहला साधन है वो है सक्रिय साधन और दूसरा जो है वो है निष्क्रिय साधन, ठीक है। सक्रिय में यहाँ पे परिवार, स्कूल और समुदाय को रखा गया है, वहीं निष्क्रिय में सिनेमाघर, रेडियो और समाचार पत्र इत्यादि इन सभी को यहाँ पर जो है जगह दी गई है, ठीक है।
तो ये था हमारा दूसरा क्लासिफिकेशन। अब देखते हैं अपने तीसरे क्लासिफिकेशन को। सॉरी, यहाँ पे तीसरा क्लासिफिकेशन है, ठीक है, थर्ड क्लासिफिकेशन है यहाँ पे, थर्ड। तो यहाँ पे क्या है, जो हमारा तीसरा क्लासिफिकेशन है वो ब्राउन ने दिया है, ठीक है। ब्राउन ने शिक्षा का तीसरा वर्गीकरण प्रस्तुत कर शिक्षा के साधनों को चार भागों में यहाँ पर विभाजित किया है, ठीक है। इससे पहले जो दो साधन थे उन्होंने दो दो वर्गीकरण थे, उसमें दो दो में डिवाइड किया हुआ था। अभी जो है ब्राउन ने चार भागों में यहाँ पे विभाजित किया है। फर्स्ट है हमारा formal साधन यानी कि formal एजेंसीज, ठीक है, औपचारिक साधन। सेकंड है अनौपचारिक साधन यानी कि informal एजेंसीज। थर्ड हमारा व्यावसायिक साधन यानी कि commercial एजेंसीज, और जो लास्ट है वो है अव्यावसायिक साधन यानी कि non commercial एजेंसीज, ठीक है। तो इसको हम थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन कर लेते हैं यहाँ पर। फर्स्ट जो है वो है औपचारिक साधन, ठीक है। ब्राउन का मत है कि स्कूल में जानबूझकर नियमित रूप से योग्य शिक्षकों द्वारा शिक्षा दी जाती है। पुस्तकालय बालक के विभिन्न प्रकार की पुस्तकों, समाचार पत्रों द्वारा बौद्धिक विकास करते हैं, ठीक है। मतलब क्योंकि औपचारिक साधनों में ये इन्हीं चीजों को रखा गया है, स्कूल, कॉलेजेस, पुस्तकालय, ठीक है, जहाँ किसी पर्टिकुलर टाइम पीरियड तक ही आप education को ले सकते हैं, ठीक है। तो ये चीजें क्या करती हैं, बौद्धिक विकास करती हैं किसी भी पर्टिकुलर पर्सन का या किसी भी बालक का जो है बौद्धिक विकास इसके द्वारा होता है। सेकंड जो है वो है अनौपचारिक साधन, यानी कि ब्राउन के अनुसार अनौपचारिक साधनों के उदाहरण क्या क्या है। परिवार है, खेल समूह है तथा समाज है। उसका अखंड विश्वास है कि परिवार में बालक को प्रेम, दया, सहानुभूति, सहयोग, त्याग, कर्तव्य पालन और शिक्षा मिलती है। खेल समूह वाद विवाद द्वारा बालक के ज्ञान में यहाँ पर वृद्धि होती है। तो बेसिकली अनौपचारिक शिक्षा जो है आपको परिवार के थ्रू मिलती है या फिर आपको समाज के थ्रू मिलती है, ठीक है। उसके लिए कोई टाइम पीरियड की आवश्यकता नहीं होती है, किसी पर्टिकुलर आपको एक्सपीरियंस टीचर की आवश्यकता नहीं होती है। तो परिवार में बालक जो है प्रेम करना सीखता है, दया की भावना सीखता है, ठीक है, एक दूसरे की मदद करना सीखता है समाज में। तो ये सारी जो है इस तरीके का ज्ञान उसे जो है औपचारिक, उसे जो है अनौपचारिक साधनों के अंदर ही इसे मिलता है, ठीक है। अनौपचारिक शिक्षा के साधन है। इससे पहले जो था वो औपचारिक शिक्षा के साधन था, ये वाला जो है अनौपचारिक शिक्षा के साधन है। थर्ड बात करेंगे, तीसरा जो हमारा साधन है वो है व्यावसायिक साधन यानी कि commercial एजेंसीज। इसमें है कि ब्राउन के अनुसार व्यावसायिक साधनों के अंतर्गत रेडियो आते हैं, टेलीविजन, चलचित्र, समाचार पत्र आदि को सम्मिलित किया गया है। उनका मत है कि रेडियो के द्वारा बालक विभिन्न प्रकार की सूचनाओं, वैज्ञानिक अन्वेषणों, कविताओं को सुनता है, ठीक है। इससे भी उसका जो है मैं जो है नॉलेज जो है बढ़ता है, ठीक है, इन चीजों से, क्योंकि ये चीजें कोई ऐसी मतलब ये क्या है, नॉन लिविंग थिंग्स हैं, लाइक टेलीविज़न है, चलचित्र है, रेडियो है, ठीक है। तो ये चीज़ें क्या है, व्यावसायिक साधनों के तौर पर इसमें जो है ब्राउन ने इसे जो है विभाजित किया है, ठीक है, व्यावसायिक साधनों के अंतर्गत इन्हें रखा गया है। फोर्थ और जो लास्ट साधन है या एजेंसीज है वो है अव्यावसायिक साधन, यानी कि ब्राउन के अनुसार उन साधनों से जिनका निर्माण केवल समाज की भलाई के लिए किया जाता है, इसका संबंध किसी व्यवसाय से नहीं होता है। अव्यावसायिक साधनों के अंतर्गत ब्राउन ने खेल संघ, समाज कल्याण केंद्र, युवक कल्याण संगठन आदि साधनों को यहाँ पर सम्मिलित किया है। मतलब ऐसे साधनों को उन्होंने यहाँ पे रखा है जो समाज की भलाई के लिए जो है कार्यरत हैं या कार्य कर रहे होते हैं। ऐसे जो भी साधन है जहाँ से जो है पर्टिकुलर किसी भी किसी भी पर्सन का जो है अच्छा होता है, उसकी, उसके लिए भलाई के कार्य किए जाते हैं, ऐसे जो भी संगठन है, जो, जो लोग इन संगठनों को चलाते हैं वो क्या है, अव्यावसायिक साधनों के अंतर्गत इन्हें रखा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने पढ़ा आज शिक्षा के साधन, जो कि हमने पहले, दूसरे और तीनों वर्गीकरणों में हमने इसे पढ़ा है, ठीक है। तो आई होप गाइस कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करते रहें। Thank you so much.